आखिर माता सीता को प्रभु shree raam ने क्यों छोड़ा था? आइए जानते हैं इसके बारे में पूरी सच्चाई। सो ramayan कथा के अनुसार हम जानते हैं कि जब लंका विजय करने के बाद प्रभु shree raam माता सीता और लक्ष्मण के साथ अयोध्या लौटे तो उनका स्वागत बहुत ही भव्य रूप से हुआ था। अयोध्या वासियों ने घी के दिए जलाए थे, लेकिन ramayan का ये स्याह पक्ष भी है कि माता सीता को अपनी पवित्रता का प्रमाण देने के लिए अग्नि परीक्षा भी देनी पड़ी। यहाँ तक कि उन्हें राज्य से बाहर जंगलों में भी जाना पड़ा। भगवान shree Krishna ने माता अयोध्या को क्यों छोड़ा, इसके पीछे का कारण क्या है, चलिए जानते हैं। जब बार भगवान shree Krishna को चौदह वर्ष का वनवान वनवास हुआ तो वे अकेले ही वनवास जाना चाहते थे, लेकिन माता सीता ने उनके साथ चलने का निर्णय किया। ये माता सीता का स्वतंत्र निर्णय था। जंगल में माता सीता का रावण अपहरण कर लेता है। इसी मूल को लेकर भगवान shree raam ने लंका की चढ़ाई की और रावण का वध किया। जब shree raam लंका विजय के बाद अयोध्या वापस आए तो कुछ दिनों बाद shree raam के गुप्तचरों ने उनसे कहा कि प्रजा में माता सीता की पवित्रता का संदेह किया जा रहा है। इसी संदेह के कारण माता सीता को अग्नि परीक्षा भी देनी पड़ी। इसके बाद ही माता सीता की पवित्रता पर सवाल उठाए जा रहे थे। तब प्रभु shree raam को पिता दशरथ के द्वारा सिखाया गया राजधर्म याद आ गया, जिसमें राजा दशरथ ने कहा था कि एक राजा अपना सब कुछ नहीं होता है, सब कुछ राज्य का हो जाता है, बल्कि आवश्यकता पड़ने पर यदि राजा को अपने राज्य और प्रजा के हित के लिए अपनी स्त्री, संतान, मित्र, यहाँ तक कि प्राण भी त्यागने पड़े तो उसमें संकोच नहीं करना चाहिए, क्योंकि राज्य ही उसका मित्र है और राज्य ही उसका परिवार है। प्रजा की भलाई ही उसका सर्वोपरि धर्म है। इस कारण भगवान shree raam ने अपने राजधर्म का पालन करते हुए माता सीता को छोड़ने का मन बना लिया। सीता जब गर्भवती थी तब उन्होंने एक दिन प्रभु raam से तपोवन घूमने की इच्छा व्यक्त की। shree raam ने लक्ष्मण से कहा कि वे सीता को तपोवन में छोड़ आए। लक्ष्मण ने तपोवन में पहुंचकर अत्यंत दुखी मन से सीता से कहा, माते, मैं आपको अब यहाँ से वापस नहीं ले जा सकता, क्योंकि यही आज्ञा है जो मुझे shree raam ने आपके लिए दी है। तो दोस्तों, इस तरह से प्रभु shree raam ने seeta maata को एक बार धोखा दिया था।